आज हम लोग करेंगे Cloudways hosting का review 2021 के लिए। हाय गाइस, मेरा नाम है KRIPESH Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स और वेब होस्टिंग के बारे में काफ़ी बात करता रहता हूँ। आज हम लोग करने वाले हैं Cloudways hosting का डिटेल्ड review. मैं इसको पिछले एक साल के ऊपर हो चुका है मुझे इसको यूज़ करते हुए। मेरी जो खुद की वेबसाइट है Kripesh Advani dot com, वो Cloudways के ऊपर ही होस्टेड है। तो आज हम लोग इसका डिटेल्ड review करेंगे, देखेंगे इसका uptime, load test, इसका स्पेशल डिस्काउंट Coupon कोड भी है मेरे पास आप लोगों के लिए, और इसका एक Training प्रोग्राम भी है जिसमें मैंने आपको बताया कि Cloudways से कैसे स्टार्ट किया जा सकता है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा एंड तक सारी डिटेल्स जानने के लिए। लास्ट ईयर भी मैंने इसका review किया था, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। आज हम लोग बात करेंगे 2021 में इसकी परफॉर्मेंस कैसी रही है। तो बिना किसी डिले के स्टार्ट करते हैं। Cloudways hosting की बात करूं तो ये नॉर्मल वेब होस्टिंग की तरह नहीं होती है, ये एक मैनेज सर्विस होती है on top of unmanaged hosting providers, जैसे Digital Ocean, Linode, Vultr, AWS, Google Cloud, ये सब अनमैनेज्ड होस्टिंग होती है। तो इसके ऊपर Cloudways अपना एक मैनेज सर्विस लगा देती है एंड उसके थ्रू आप लोग इन सारी अनमैनेज सर्विस को मैनेज कर सकते हो। तो बेसिकली अगर आप लोग ज़्यादा टेक्निकल नहीं हो तो Cloudways यहाँ पर हेल्प करता है आपको अनमैनेज्ड होस्टिंग प्रोवाइडर्स को मैनेज करने के लिए। तो ये एक तरीके की क्लाउड होस्टिंग हो गई है, जो ट्रेडिशनल हमारी शेयर्ड होस्टिंग होती है उससे ये काफ़ी अलग है। शेयर्ड वर्सेस क्लाउड का भी मैंने पहले वीडियो बनाया था, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। अब इस पर्टिकुलर सर्विस का यहाँ पर एडवांटेज क्या होता है, सबसे पहले तो आपको सर्वर मेंटेनेंस नहीं करना पड़ता है, वो Cloudways खुद ही यहाँ पर देख लेती है। सिक्योरिटी अपडेट्स की आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, पैचेस वो लोग खुद ही फिक्स कर देते हैं। यहाँ पर सर्वर अपडेट्स भी ऑटोमेटिकली हो जाते हैं, इंस्टॉलेशन प्रोसेस जो रहता है ओएस या फिर WordPress वगैरह का वो सब हो जाता है। backups भी यहाँ पर Cloudways ही मैनेज करता है और आपको यहाँ पर सपोर्ट भी मिल जाता है Cloudways से। प्लस इन सारी वजह से यहाँ पर आपका टाइम भी बच जाता है। इसके इंटरफेस की बात करूं तो जैसे ही आप लोग लॉगिन करेंगे कुछ इस तरीके का यहाँ पर आपको इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर मैंने एक सर्वर बना के रखा है। सर्वर के अंदर आप लोग हम लोग बनाते हैं यहाँ पर एप्लीकेशंस, एप्लीकेशंस जैसे WordPress की एप्लीकेशंस हो गई वो सब यहाँ पर बन जाती है। एंड जैसे यहाँ पर आप लोग उसको सिलेक्ट करते हो कुछ इस तरीके का यहाँ पर आपको पैनल देखने को मिलता है। यहाँ पर सी पैनल नहीं है, ये मेरी वेबसाइट रही। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा यहाँ पर ये मेरी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। टेस्टिंग पैरामीटर्स की बात करूँ तो यहाँ पर एक वेबसाइट है जो मैंने सेटअप करी है Digital Ocean के टेन डॉलर्स वाले सर्वर पर जो हमें Cloudways से मिलते हैं। ये ओशन डब्ल्यू पी थीम पर बेस्ड है। यहाँ पर जिम टेम्पलेट का मैंने यूज़ किया है, एलिमेंटोर बेस्ड है। मैं सारी टेस्टिंग के लिए यही सेम टेम्पलेट का यूज़ करता हूँ। कैशे प्लगइन की बात करूँ तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर जो ब्रीज कैशे प्लगइन आता है उसकी डिफॉल्ट सेटिंग्स में मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, कोई भी ऑप्टिमाइजेशन नहीं किया है एट प्रेजेंट मैंने। सर्वर रिस्पॉन्स टाइम की बात करूँ तो बैंगलोर में मेरे यहाँ पर सर्वर्स है एंड एशिया में यहाँ पर मेरा सर्वर रिस्पॉन्स टाइम कम है, it's good. और स्पीड्स की बात करूं तो जब मैंने यहाँ पर स्पीड टेस्ट किया तो जब मैंने बैंगलोर यहाँ पे सिलेक्ट किया बैंगलोर वाले सर्वर के लिए तो यहाँ पर मुझे जो स्पीड्स मिली वो काफ़ी अच्छी थी। अंडर वन सेकेंड था ये, एट सेवेंटी एम एस के अराउंड। यहाँ पर मैंने कोई भी ऑप्टिमाइजेशन नहीं किया है इस वेबसाइट के ऊपर, सिर्फ डिफॉल्ट ब्रीज कैशे प्लगइन है। तो काफ़ी अच्छी स्पीड्स मुझे देखने को मिली है। ये स्पीड्स आपको शेयर्ड होस्टिंग में मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है।
एंड सेम जब मैंने यहाँ पर अपनी वेबसाइट ले किया, ये मेरी वेबसाइट है जो फिलहाल होस्टेड है डिजिटल ओशन के सिंगापुर वाले सर्वर्स पे, बैंगलोर पे नहीं है, लेकिन मुझे इस पर भी काफ़ी अच्छी स्पीड्स मिली है। मैंने इसको ऑप्टिमाइज़ भी करके रखा है अपनी वेबसाइट को। मैं यहाँ पर डब्ल्यू पी रॉकेट प्लगइन का यूज़ कर रहा हूँ। तो स्पीड्स के मामले में Cloudways काफ़ी अच्छा है, आपको बहुत अच्छी स्पीड्स यहाँ पर देखने को मिलेगी। इनफैक्ट टेन डॉलर वाले सर्वर पर भी आपको अच्छी स्पीड्स देखने को मिलेगी। अब अगर मैं यहाँ पर इसके अप टाइम के बारे में बात करूँ तो ये मेरी वेबसाइट है जो मैंने Cloudways पे होस्ट करके रखी है पिछले अराउंड टू फोर्टी डेज से। जो मुझे यहाँ पर एवरेज अप टाइम मिला है वो है ninety nine point nine nine percent और जो मेरा टोटल डाउन टाइम है पिछले 240 डेज़ का वो है 21 मिनट्स बस। और ये डाउन टाइम चेक होता है हर 30 सेकेंड्स में, हर 30 सेकेंड्स में यहाँ पर इसका डाउन टाइम देखा जाता है। तो जो इसका अप टाइम मुझे मिला है वो काफ़ी अच्छा है। इनफैक्ट पिछले दो महीने 20 दिन से मेरी वेबसाइट डाउन ही नहीं गई है। तो अप टाइम के मामले में भी Cloudways hosting काफ़ी अच्छी है। इनफैक्ट जो इनके टेन डॉलर्स वाले सर्वर हैं डिजिटल ओशन के, वो भी काफ़ी अच्छे हैं। अप टाइम में मुझे कोई इश्यूज फेस करने को नहीं मिले। लोड टेस्ट की बात करूं तो यहाँ पर मैंने डिजिटल ओशन के टेन डॉलर सर्वर पे 50 वर्चुअल यूज़र भेजे देखने के लिए कि जब 50 वर्चुअल यूज़र रियल टाइम में आएंगे, सब लोग एक साथ रिफ्रेश करेंगे तो ये वेबसाइट लोड कैसे हैंडल करेगी। तो ये रहा लोड टेस्टिंग का ग्राफ हमारा। जो इसमें एक चीज़ ध्यान रखने वाली है वो ये है कि फेल्ड रिक्वेस्ट यहाँ पर कुछ नहीं हुई है, ये रेड लाइन हमेशा ज़ीरो है। रिस्पॉन्स टाइम भी इसमें कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं है, जो ब्लू लाइन है इट्स स्ट्रेट ही है एक तरीके से, तो यहाँ पर ज़्यादा फ्लक्चुएशंस नहीं है, तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। और जैसे जैसे हमारे यहाँ पर रिस्पॉन्स वर्चुअल यूज़र्स बढ़ रहे हैं, रिस्पॉन्स टाइम अगेन सेम ही है, रिक्वेस्ट रेट भी बढ़ रहा है, वर्चुअल यूज़र्स भी बढ़ रहे हैं, तो कोई प्रॉब्लम यहाँ पे मुझे फेस करने को नहीं मिली है। अराउंड सेवन थाउजेंड रिक्वेस्ट करी थी, कोई फेलियर्स भी नहीं हुए हैं और एवरेज रिस्पॉन्स टाइम भी इसका काफ़ी अच्छा रहा है। तो लोड टेस्ट में भी यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी Cloudways hosting के ऊपर। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन मुझसे तो बहुत बार पूछा जाता है, वो रहता है हाई ट्रैफिक के लिए कौन सी होस्टिंग का यूज़ करें। तो Cloudways hosting यहाँ पर काफ़ी अच्छी रहेगी। अगर आपकी मंथली ट्रैफिक एक या डेढ़ लाख से ऊपर आ रही है तो फिर आप लोग यहाँ पर Cloudways पे शिफ्ट हो जाओ, आपको काफ़ी अच्छी वैल्यू मिलेगी, या हाई ट्रैफिक भी हैंडल कर पाएगी। एंड यहाँ पर आप लोग सर्वर्स को अपग्रेड और डाउनग्रेड भी कर सकते हो अपने हिसाब से। तो कंपेयर टू किंस्टा या फिर डब्ल्यू पी इंजन जो आप लोग वहाँ पर पे करोगे, यहाँ पर उससे कम में पे करके आपको ज़्यादा ट्रैफिक हैंडल की कैपेसिटी मिल जाएगी। डेटा सेंटर्स की बात करूँ तो यहाँ पर अराउंड 25 प्लस आपको डेटा सेंटर्स मिल जाते हैं। इंडिया, सिंगापुर, मतलब जितने भी A W S, Linode, digital ocean, Vultr, जितने भी इन सब के डेटा सेंटर्स हैं वो सब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। आप लोग कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो अपने प्रेफरेंस के हिसाब से। ईज ऑफ यूज़ की बात करूँ तो ये काफ़ी ईजी है यूज़ करना कंपेयर टू अनमैनेज्ड होस्टिंग। लेकिन अगर आप लोग किसी शेयर्ड होस्टिंग से आ रहे हो तो यहाँ पर थोड़ा बहुत लर्निंग कर्व रहेगा, यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें सीखनी पड़ेगी, माइनर सी चीज़ें हैं, ईजिली आप लोग सीख जाओगे। इसके लिए यहाँ पर मैंने अपना Training प्रोग्राम भी बनाया है जो आपको हेल्प करेगा ये सारी चीज़ें सीखने में। हम लोग आगे और बात करेंगे मेरे Training प्रोग्राम के बारे में।
अगर मैं डोमेन नेम की बात करूँ तो यहाँ पर आपको टेम्परेरी डोमेन नेम मिल जाता है, लेकिन आप लोग कोई भी नया डोमेन नेम यहाँ पर रजिस्टर नहीं कर सकते हो। ये होस्टिंग प्रोवाइडर है, डोमेन नेम रजिस्ट्रार की फंक्शनैलिटी नहीं है एट प्रेजेंट Cloudways के पास में। backups की बात करूँ तो यहाँ पर आपको ऑफ साइट backups मिल जाते हैं, काफ़ी ईजी है इसको मैनेज करना। सर्वर backups पे आप लोग यहाँ से ईजिली backups ले सकते हो, यहाँ पर रिस्टोर भी कर सकते हो, लेकिन backups के लिए यहाँ पर एक्स्ट्रा चार्ज भी कटता है। यहाँ पर आपको dollar zero point zero three three पर जी बी पे करना पड़ेगा backups के लिए। ये कंपलसरी है, इसको आप लोग एक्सक्लूड नहीं कर सकते हो। अगर Cloudways से होस्टिंग लोगे तो आपको बैकअप कंपलसरी लेना पड़ेगा और बैकअप के चार्जेस भी यहाँ पर कंपलसरी देने पड़ेंगे। अभी यहाँ पर रिसेंटली लॉस सर्वर का भी फंक्शन आ गया है कि बाय चांस अगर मान लो ये वाला जो मेरा सर्वर है ये अगर डिलीट कर दिया मैंने तो मैं यहाँ से इसको रिकवर कर सकता हूँ पंद्रह दिन के अंदर। सपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ पर आपको twenty four by seven live chat support मिल जाएगा। टेक्निकल है, अच्छा है, कोई यहाँ पर मुझे मेजर प्रॉब्लम नहीं मिली है सपोर्ट से। इनोड काउंट की बात करूँ तो आपको इनके टेन डॉलर वाले सर्वर पे अराउंड सोलह लाख तक की इनोड काउंट मिल जाएगी, जो कि कंपेयर टू शेयर्ड होस्टिंग बहुत ज़्यादा है। शेयर्ड होस्टिंग में मैक्सिमम फोर या सिक्स लाख तक देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको सोलह लाख तक की इनोड काउंट देखने को मिल सकती है। स्टेजिंग की बात करूँ तो स्टेजिंग की आपको तब रिक्वायरमेंट रहेगी जब भी हम लोग कुछ चेंजेस करते हैं हमारी वेबसाइट के ऊपर। हम लोग नहीं चाहते कि वो चेंजेस लाइव वेबसाइट पे हो, हम लोग एक वेबसाइट की कॉपी बना लेते हैं, वो सारे चेंजेस करते हैं और अगर हमें वो चेंजेस पसंद आते हैं तो फिर हम लोग उसको पुश कर देते हैं लाइव वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पर हमारा स्टेजिंग का ऑप्शन हमें मिल जाता है, तो उस केस में स्टेजिंग का यूज़ होता है। एंड यहाँ पर स्टेजिंग के काफ़ी अच्छे ऑप्शन दे के रखे हैं, एक क्लिक में आप लोग स्टेजिंग की वेबसाइट बना सकते हो, उसको पुश कर सकते हो, पुल कर सकते हो, तो टेस्टिंग के लिए काफ़ी अच्छे ऑप्शंस मिल जाते हैं आपको। अब इससे पहले मैं यहाँ पे प्राइसिंग की बात करूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि Cloudways ने मुझे इसके लिए स्पॉन्सर नहीं किया है। हालांकि अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए लिंक से लोगे तो मुझे थोड़ी कमीशन मिलेगी बिना कुछ आपके एक्स्ट्रा कॉस्ट पे किए हुए। इनफैक्ट यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट ही मिलेगा और साथ में मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम में भी फ्री एंट्री मिल जाएगी। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हो मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेज करके। Thank you. Pricing की बात करूँ तो ये स्टार्ट होते हैं यहाँ पर डॉलर टेन पर मंथ से। इसकी खास बात यह है कि एक तो यहाँ पर कोई एक्स्ट्रा रिन्यूअल चार्जेस नहीं है, डॉलर टेन पर मंथ वाला है तो हर महीने आपके डॉलर टेन ही कटेंगे। एंड then यहाँ पर आपको एनुअल चार्जेस भी नहीं पे करने हैं, मतलब पहले आप लोग यूज़ करोगे उसके बाद यहाँ पर आपकी पेमेंट कटती है। तो अगर मान लो मैंने एक महीना यूज़ किया तो सिर्फ मैं डॉलर टेन ही दूंगा, अगर मैं दो महीना यूज़ किया तो मैं डॉलर ट्वेंटी पे करूँगा। तो जितने महीने आप लोग यूज़ करोगे उस हिसाब से यहाँ पर आपकी प्राइसिंग होगी। इनफैक्ट जितने दिनों तक आपका सर्वर यहाँ पर एक्टिव रहेगा सिर्फ उसी की प्राइसिंग रहेगी। जैसे मैंने नया सर्वर क्रिएट किया, वो सिर्फ चार दिन तक एक्टिव था, उसके बाद मैंने उसको डिलीट कर दिया, तो सिर्फ मुझे यहाँ पर चार दिन के ही पैसे देने पड़ेंगे। तो बाकी कंपनी से कंपैरिजन में काफ़ी अच्छा है, जहाँ पर आपको रिन्यूअल चार्जेस भी काफ़ी ज़्यादा देने पड़ते हैं और मंथली ऑप्शंस भी वहाँ पर फीजिबल नहीं होते हैं। Cloudways पे जो आपको यहाँ पर प्राइस चार्ज किया जाएगा वो रहेगा डबल कंपेयर टू जो आपको Digital Ocean पे ओरिजिनली मिल रहा है। अब ये प्रीमियम वो क्यों चार्ज कर रहे हैं? ये इसलिए चार्ज कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर आपको security, ease of use, support और मेंटेनेंस, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी। सो ये प्रीमियम बेसिकली ये लोग आपका हेडेक और टाइम बचाने के लिए कर रहे हैं एंड मेरे हिसाब से it is worth it as well.
अब अगर यहाँ पर मैं बेस्ट प्लान की बात करूँ तो अगर आप लोग स्टार्ट कर रहे हो तो Digital Ocean के टेन डॉलर सर्वर से यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपका ई कॉमर्स स्टोर है तो वल्चर के हाई फ्रीक्वेंसी सर्वर्स जो हैं डॉलर थर्टीन वाला, इससे स्टार्ट कर सकते हो, काफ़ी अच्छे हैं। एंड मैंने इसके लिए डिटेल्ड वीडियो भी बनाया है, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। हमने सारे प्लान्स को वहाँ पे कंपेयर किया है कि कौन सी सिचुएशन में कौन सा प्लान आपको लेना चाहिए। कूपन कोड की बात करूं तो यहाँ पर आपको जाना है go dot Kripesh Advani dot com slash Cloudways के ऊपर। यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है गेट स्टार्टेड फ्री के ऊपर एंड फिर हमें बेसिक डिटेल्स हमारी यहाँ पर भर देनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको गॉट अ प्रोमो कोड पे क्लिक करना है एंड then enter कर देना है KRIPESH. इससे आपको यहाँ पर ट्वेंटी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा अगले दो महीने के लिए। अब अगर मैं इसके Training प्रोग्राम की बात करूं तो मैंने एक Cloudways Training प्रोग्राम बनाया है जहां पर hindi ट्यूटोरियल वीडियोस है कि Cloudways को कैसे यूज़ करना है। ये फ्री में है उन लोगों के लिए जो लोग मेरे लिंक से जाके परचेस करेंगे as a thank you token from my side. ये फिलहाल यहाँ पर थिंकिफिक के ऊपर होस्टेड है। इसमें आपको काफ़ी सारी मैंने यहाँ पे चीज़ें कवर करके रखी है कि Cloudways पे कैसे सर्वर वगैरह सेटअप करना है, इनिशियल सेटअप कैसा रहेगा, WordPress वगैरह कैसे सेटअप करनी है, बैकअप और रिस्टोर कैसे वर्क करता है, बैकअप बिलिंग यहाँ पर कैसे वर्क करती है, इंपॉर्टेंट है वो, कैशे मैनेजमेंट कैसे करना है, ब्रीज कैशे मैनेजर में कौन सी सेटिंग्स करनी है, मैं कौन सी यहाँ पर डब्ल्यू पी रॉकेट में सेटिंग्स यूज़ कर रहा हूँ। देन काफ़ी एडवांस चीज़ें भी है, क्लाउडफ्लेयर को कैसे कनेक्ट करना है, अप स्केल डाउन स्केल कैसे करना है, रिसोर्सेज को कैसे चेक करना है, सब डोमेन कैसे क्रिएट करना है, एंड then emails भी है यहाँ पर कि आप लोग ईमेल्स को फ्री में कैसे यूज़ कर सकते हो। Cloudways पे आपको ईमेल का सपोर्ट नहीं मिलेगा तो फ्री में यहाँ पर ईमेल्स को कैसे यूज़ कर सकते हो और पेड ऑप्शंस हमारे पास क्या-क्या हैं, वो सारी चीज़ें मैंने इस Training प्रोग्राम में बताई है। तो अगर आपको ये Training प्रोग्राम को एक्सेस करना है तो आप लोग एक बार ये वाला वीडियो देख लीजिएगा। ये वीडियो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा, उसको ध्यान से देख लीजिएगा। उसमें मैंने प्रोसीजर बताया, एग्जैक्ट स्टेप्स बताए कि आपको किस तरीके से परचेस करना है, कौन-कौन सी डिटेल्स को आपको नोट करना है एंड then मुझे एग्जैक्टली क्या मेल करना है जिससे मैं आइडेंटिफाई कर पाऊँ कि आपने मेरे लिंक के थ्रू परचेस किया है। refund policy की बात करूँ तो यहाँ पर कोई refund policy नहीं है, आपको तीन दिन का ट्रायल मिल जाता है। एंड then यहाँ पर पे एज you go का कॉन्सेप्ट है, मतलब अगर मेरा सर्वर एक दिन के लिए एक्टिव रहेगा तो सिर्फ मुझे एक ही दिन के यहाँ पे चार्जेस कटेंगे। कैशे की बात करूँ तो आपको Cloudways की तरफ से ब्रीज कैशे प्लगइन मिल जाता है, रेडिस कैशे है, मेम कैशे है, वार्निश कैशे भी है, सारी चीज़ें आपको मिल जाती है। सीडीएन की बात करूँ तो सीडीएन के ऑप्शन नहीं है, आप लोग चाहो तो क्लाउडफ्लेयर सीडीएन का यूज़ कर सकते हो फ्री में। यहाँ फिर इनका एक Cloudways सीडीएन भी है, लेकिन आप लोगों को उसके लिए एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। एसएसएल की बात करूं तो फ्री एसएसएल आपको सारी वेबसाइट्स के लिए मिल जाएगा। माइग्रेशन की बात करूं तो एक वेबसाइट का ये लोग फ्री में माइग्रेट करके दे देंगे, बाकी आपको खुद फिगर आउट करना पड़ेगा। एप्लीकेशंस की बात करूं तो यहाँ पर हम लोग ऐड कर सकते हैं WordPress को, वू कॉमर्स को, पीएचपी ऐप्स को आप लोग ऐड कर सकते हो, लार्वेल को कर सकते हो और मैजेंटो को भी कर सकते हो। सर्वर्स में यहाँ पर आपको अपाचे इंजनिक्स सर्वर्स मिल जाते हैं। ईमेल hosting की बात करूँ तो यहाँ पर आपको ईमेल hosting नहीं मिलती है, आपको उसके लिए एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। हालांकि कुछ तरीके हैं जिसके थ्रू आप लोग फ्री में ईमेल hosting यूज़ कर सकते हो, वो मैंने अपने Training प्रोग्राम में डिस्कस किया है। टीम कोलैबोरेशन की बात करूं तो यहाँ पर आप लोग टीम मेंबर्स को ऐड कर सकते हो।
उनको एक्सेस दे सकते हो डिपेंडिंग कि आपको यहाँ पर क्या क्या परमिशन देनी है, बिलिंग एक्सेस देना है, सपोर्ट एक्सेस देना है, कंसोल एक्सेस देना है, कौन से सर्वर का उनको एक्सेस देना है, ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर डिसाइड कर सकते हैं। सो, अगर आपके पास यहाँ पर क्लाइंट्स हो या डेवलपर्स हो या किसी को एक्सेस देना हो आपको किसी पर्टिकुलर सर्वर का, तो आप लोग ईजिली दे सकते हो उसको टीम मैनेजमेंट के थ्रू। अब इससे पहले मैं इसके प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करूं, अगर अभी तक का आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो उसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा। अब अगर मैं यहाँ पर इसके कुछ प्रोज की बात करूँ तो यहाँ पर आपको स्पीड काफ़ी अच्छे देखने को मिल जाती है, इसका अप टाइम भी काफ़ी अच्छा है, लोड हैंडलिंग काफ़ी अच्छी तरीके से कर लेता है, स्केलेबल है, मतलब आप लोग इसको डाउनग्रेड या फिर अपग्रेड कर सकते हो अपने हिसाब से। कस्टमर सपोर्ट इसका काफ़ी अच्छा है, प्राइसिंग भी इसकी अफोर्डेबल है, मैनेज्ड क्लाउड सर्वर्स आपको देखने को मिल जाते हैं और रिन्यूअल फीस भी यहाँ पर ये लोग एक्स्ट्रा चार्ज नहीं करते हैं, जो सेम आप पहले पे करोगे वही सेम आपको नेक्स्ट मंथ भी पे करनी है। अब अगर मैं इसके कुछ कॉन्स की बात करूँ तो यहाँ पर आपको ईमेल होस्टिंग नहीं देखने को मिलती है, थोड़ा सा स्लाइट लर्निंग कर्व है, उसके लिए मेरा ट्रेनिंग प्रोग्राम है जो आपको हेल्प कर देगा। और अगर यहाँ पर आप लोग कोई एक्सपेंसिव सर्वर लेते हो, मान लो हंड्रेड डॉलर पर मंथ के ऊपर वाला, तो फिर वहाँ पर प्रीमियम भी काफ़ी बढ़ जाता है। Now coming on to the bottom line, it is one of the best hosting out there for 2021। Still ये काफ़ी अच्छी होस्टिंग है 2021 के लिए भी। यहाँ पर आपको एक बैलेंस मिल जाता है for the money you give and for the performance that you are getting, speed, load testing और अप टाइम एंड स्केलेबिलिटी, पूरा जो क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पर आपको देखने को मिलता है वो काफ़ी अच्छा है for the money that you are paying. तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। जब मैं इसको इसके ऑल्टरनेटिव से कंपेयर करता हूँ, जैसे कि डब्ल्यू पी इंजन, किंस्टा, फ्लाई व्हील, उसके कंपैरिजन में ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। एक ही सिर्फ मुझे वेबसाइट दिखती है जो एट प्रेजेंट Cloudways के काफ़ी आ सकती है, क्लोज आ सकती है, जो कम्पीट कर सकती है इससे, वो है रॉकेट डॉट नेट। वो काफ़ी नई है लेकिन एट प्रेजेंट मैं उसकी टेस्टिंग कर रहा हूँ, मैं उसका डिटेल्ड रिव्यू भी जल्दी ले आऊँगा। बट अगर आपको ट्राइड एंड टेस्टेड चाहिए जो काफ़ी टाइम से एस्टैब्लिश्ड है, तो Cloudways is one of the best out there. This is the reason why I am using it for my own website. अगर मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ तो कुछ तो होगा ना इसमें। Overall Cloudways is really good for 2021। एक बार इसको ट्राई कर लो एक महीने के लिए एंड देन सी ये आपकी वेबसाइट के लिए काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। मेरे नीचे दिए गए लिंक से लोगे तो आपको डिस्काउंट Coupon कोड भी मिल जाएगा और मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम में भी फ्री एंट्री मिल जाएगी। So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो उसको थम्स अप कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.